हेलो गाइस नमस्कार स्वागत है आज हमारे चैनल बेस्ट मैडिसीन रिव्यू में आपका आज हम बात करेंगे लीव 52 टैबलेट्स के बारे में जो हिमालयन कंपनी के दुआरा बनाया जाता है यह एक बेस्ट लिवर टॉनिक है और फिजी से अन हम ऐसा रिकमेंट करते हैं अगर लीवर में कुछ प्रॉब्लम है तो आप इसको ले सकते हैं पहले हम बात करेंगे आप इसके क्या क्याisia फायदे हैं सबसे पहली बात अगर आपने सराब पी लिया है सराब पीन की बज़े से अगर लीवर खराब हो गया है तो आप अपने इस लीवर को स्ट्रॉंग कर सकते हैं इस दवाई से अगर आपको भूख नहीं लग रही है तो आप भूख बढ़ा सकते हैं लीवर में जो भी टॉक्सिक असीड है इस टैबलेट्स के रूप में लेने स से बाहर निकल आती है और आपके पेट और लीवर साफ हो जाती है ठीक है यह एक आयरुबेटिक मेडिसेन है सोज आप इसको ले सकते ज्यादा दर साइड इफेक्ट नहीं है लीवर को होने वाले इंफेक्शन से यह टैबलेट्स बचाती है और आपके डाइजस्ट सिस्ट श्ट्रांम बनाती है जिसके जान्डीज हो गया है जान्डीज होने के वजह से लिवर पिलीया की बिमारी हो जो हो से लिवर से संवाजय के रोक्त से यह यह में एक और नो'RE एक स्त padत को और पावरफुल टैबलेट से जिसका नाम है लीफ 52 DS जिससे लीफ 52 से डबल पावर हैं बच्चे के लिए इसके सीरप आती है और कब इसको लेना चाहिए बड़े इसको ले सकते हैं दीन में 2-3 को लिया और बच्चे इसको ले सकते हैं बच्चे बोले तो 12 साल से उपर के बच्चे को चोटे जो 12 साल से चोटे हैं उनको सीरप ही लेना चाहिए और जो 12 साल से 12 साल के आसपास के बीच 18 साल तक दीन में 1-2 गोली ले सकते हैं हलांकि बहुत लोगों का कहना इस बोल्डी बिल्डिंग में भी साहता होती है लेकिन डारिक लिए बोल्डी इस तरह से चीज़े लिया है इसके जो साइड इफेक्ट है इस टेब्लेट को लेने से कम हो सकती है और आपको इससे भूख बढ़ाती है हलांकि इसके ज्यादा साइड इफेक्ट नहीं है लिव हिमालाई कंपनी की और से जैसे उसने दावा किया है वो सबसे अच्छी और जादा भीकिनय वाली दबाई है युरोप और अमरिकन कंट्रीज में सबसे अधिक इंपोर्ट होने वाले दबाई है और इसके जो प्राइस है जैसे आपको देख सकते हैं 100 रुपीय की है 100 रुपीय में आपको 100 टेबलेट्स मिलती है इस तरह से देखने को मिलती है जैसे जुक करते हैं जो हिमालाई कंपणी इसका है कि जयादा कHIंती में 100 ढरीट में 100 बहुत है अगर अगर bekommt लेते हैं तो cette सो रुपियों में आपको तीन महीने से भी जा सकते हैं इसे के साथ आज का वीडियो धन्नाबाद